प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश में कोरोना की स्थिति को देखते हुए तीन मई तक देश में Lockdown घोषित किया है, जिसको देखते हुए कलेक्टर एवं जिला दंडाधिकारी ने तीन मई तक अपने अपने जिलों में Lockdown लगाया है। इसलिए सभी नागरिकों से अपील है कि अपने घरों में रहें और Lockdown का पालन करें। कुछ इसी तरह की अनाउंसमेंट जगह-जगह की जा रही है। लोगों से घरों में रहने की अपील की जा रही है। ज़रूरत का सामान घर तक पहुंचाया जा रहा है। ज़रूरी चीज़ों की दुकानों को कुछ समय के लिए खोला जा रहा है ताकि नागरिक घर में रहें और सुरक्षित रहें। लेकिन इसके बावजूद भी कुछ ऐसे लोग हैं जिन्हें ना पुलिस का डर है और ना ही वो इस कोरोना से डरते हैं। चप्पे चप्पे पर पुलिस तैनात है, जो समझा रही है, गुजारिश कर रही है, डांट रही है और ज़रूरत पड़ने पर डंडे भी चला रही है। लेकिन इसके बाद भी कुछ ऐसे लोग हैं जिन्हें ये लगता है कि ये कोरोना वोरोना उनका कुछ नहीं बिगाड़ सकता, वो बाहर घूमेंगे और उन्हें कुछ भी नहीं होगा। ऐसे ही कुछ लोगों को पुलिस ने इतना जमकर सबक सिखाया कि अब वो भूलकर भी घर से बाहर नहीं आने वाले हैं। लोगों को सबक सिखाने के लिए पुलिस ने एक मुहिम चलाई, जिसमें मेडिकल स्टाफ और पुलिस ने मिलकर एक शख्स को एम्बुलेंस में लेटा दिया और जिसे कोरोना का मरीज बताया और Lockdown का उल्लंघन कर बेवजह सड़कों पर घूम रहे लोगों को एम्बुलेंस में ये कहते हुए डाल दिया कि कोरोना से डर नहीं लगता है तो कोरोना के पेशेंट के साथ बैठ जाओ। बस फिर क्या था, अंदर बैठे शख्स को coronavirus का मरीज समझकर इन लड़कों में भागम भाग मच गई। कोई दरवाज़ा पीट रहा था तो कोई खिड़की से बाहर आने की कोशिश में था। कुछ देर तक ये ड्रामा चलता रहा। कुछ देर बाद पुलिस ने इन लड़कों को समझाइश दी कि ये कोरोना का पेशेंट नहीं है। ये उन्हें समझाने के लिए एक तरीका है कि जिस तरह पेशेंट को देखकर उन्हें डर लग रहा है, वैसे ही उन्हें कोरोना से डरना चाहिए। सिर्फ एक मास्क मुंह पर लगाकर सड़कों पर निकल जाने से आप कोरोना से बच जाएंगे, ये कतई नहीं सोचें। जब सभी सुरक्षा उपायों के साथ जनसेवा में लगे पुलिसकर्मी, डॉक्टर कोरोना से संक्रमित हो सकते हैं तो आप क्यों नहीं हो सकते? समझाइश के बाद पुलिस ने इन तीनों युवकों को छोड़ दिया और युवकों ने भी कहा कि अब हम घर से बाहर नहीं निकलेंगे और Lockdown का पालन करेंगे। ये वीडियो इन दिनों सोशल मीडिया पर काफ़ी वायरल हो रहा है, लेकिन ये मजाक तक ठीक है, लोगों को इस वीडियो को देखकर हंसी आ रही है वहाँ तक भी ठीक है, लेकिन पुलिस का ये तरीका सिर्फ आपको समझाने के लिए है। इसलिए आप सबसे यही अनुरोध है कि अपने घरों में रहें, Lockdown का पालन करें और सुरक्षित रहें।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.